गाइस इंडिया पे मुश्किल से कोई आपको साइकल पे ओफिस जाते दिखेगा लेकिन ये चीज बहार के देशों में बड़ी कॉमन है, specially नीदर लेंड में गाइस नीदर लेंड में बहुत से लोग साइकल पे ओफिस जाना प्रिफर करते हैं, क्या उसके पीछे का रीजन जानते हैं, उसके पीछे का रीजन सुनके आप लोग हैरान रहे जाओगे क्योंकि वहाँ की कंपनिया अपने इंप्लोईस को साइकल पे ओफिस आने के लिए एक्स्ट्रा फैसे देती है, जी हाँ guys, वहाँ पर हर एक किलोमेटर साइकल चलाने के लिए employees को लगबग 16 रुपे दिये जाते हैं, उसके पिछे का reason भी बहुत साफ है, पहला environment की safety, दूसरा fuel consumption को कम करना और तीसरा fitness, physical fitness, guys क्या आपको भी लगता है कि ये idea इंडिया में भी implement ह होना चाहिए, चैट section में जरू लिखेगा, ये घटा है 24 जून 1915 की, जब पहला विश्वयूद चल रहा था, तब एक Hungarian soldier, Paul Karen को एक Bulgarian soldier ने माथे के बीचों बीच ललाट पाली में, जिसे frontal lobe कहते हैं, वहाँ पे गोली मार दी, जैसी गोली लगी, उसे इलाज के लिए ले लोगों को लगा कि वो मर जाएगा, लेकिन उसके बाद जो हुआ, वो आप लोगों को सुनना चाहिए, वो बंदा जिन्दा बचा, लेकिन उसके बाद से, यानि कि ऑपरेशन से जागने के बाद से, उससे कभी नींद मैसूस ही नहीं हुई, वो कभी सोया ही नहीं, अब ऐ इस रहस्यों में घटना के बारे में सुनने के बाद आपको कैसा मैसूस हो रहा है चैट सेक्षन में जरूर लिखे गाईज जमीन के उपर इंसानों की बस्ती ये तो एक कॉमन बात है लेकिन क्या आपने कभी जमीन के नीचे पूरा का पूरा गाव बस्ते देखा है जी हाँ उस्टेलिया में एक ऐसा गाव है जो की पूरा का पूरा जमीन के नीचे यानि की अंडरग्राउंड में है जिसमें लगबग 3500 के करीब जन संक्या है और वहाँ पर आपको नोर्मल घरों के अलावा लगजरियस घर भी मिल जाएंगे जिसके अंदर स्वीमिंग पूल तक बना हुआ है जमीन के नीचे रहने का सबसे बड़ा कारण है कि महाँ पर गर्मी बहुत जादा पड़ती है क्या आपको इसके पहले तक एफेक्ट पता था और अगर नहीं पता था तो चैट सेक्चन में जरू लिखेगा हमारा सोर मंडल जिस गेलेक्सी में आता है उसका न यानि की रहस में गेलेक्सी देखी उस रहस में गेलेक्सी की शेप एक्चली छले नुमा यानि की रिंग नुमा थी इसलिए उसे रिंग गेलेक्सी कहा जाता था बाद में इसका नाम हॉग्ज अबजेक्ट रख दिया गया ना जाने कितने रहस है हमारे ब्रमांड में चु जादा बेरोजगारी है। उसके पीछे का रीजन है यहां के लोगों की जॉब मेंटेलिटी। आज भी यहां के लोग अपने बच्चों को जॉब मेंटेलिटी का यह बनाते हैं। मतलब पड़ो लिखो और जॉब के लिए ट्राइ करो। लेकिन जब जॉब नहीं मिलती तो पर बेरोजगारी तो आनी है, लेकिन इसके विपरीत चाइना में बचपन से ही वहां के लोग अपने बच्चों को बिजनस मेंटेलिटी का बनाते हैं। मैं आपकी जानकारी के लिए आपको बता दूँ की चाइना में जहां एक और हर पनतालीस में से एक बंदा बिजनस मे गाइज अब तो आप समझ गए होगे कि यहाँ पर बेरोजगारी जादा क्यूं है गाइज ऐसे अमेजिंग वीडियो के लिए यूटूब पे हमारे चनल को सब्सक्राइब कर लीजे और अगर आप इंस्टाग्राम पे देख रहे हैं तो मुझे फोलो करना मत भूलेगा मिलत अगली वीडियो में